इधर बुद्धिज्म को देखिए, बुद्धिज्म में तो बुद्धा अरहंत थे। अरहंत का मतलब जिसने अपने आप पर विजय प्राप्त कर लिया हो और अपनी इच्छाओं को समाप्त कर दिया हो। तो बुद्ध तो एक शिक्षक और उपदेशक थे। बुद्ध ने लोगों को निर्वाण की शिक्षा दी और कहा कि देखो, मेरे बताए गए नौ चर्या और दस अनुशासन का पालन करते हुए अगर तुम आगे बढ़ जाते हो तो तुम निर्वाण के रास्ते पर चले जाओगे। मतलब एक अब शिक्षक और उपदेशक का मतलब यह है कि जैसे मैं हूं, तो अब मैं आपको शिक्षा और दे रहा हूं, मैं आपको तैयार कर रहा हूं IAS और स्टेट सर्विसेज पीसीएस के लिए, और मैं कह रहा हूं कि आप इस रास्ते को अगर आप आजमाएंगे, अख्तियार करेंगे तो आपको सफलता मिलेगी। तो ये हुआ बुद्धा का। और भाई जो नहीं करोगे उसमें I am sorry, हम कुछ कर नहीं पाएंगे फिर। तो बुद्धा का यही अप्रोच है। तो ये अप्रोच में बुद्धा के बारे में बाद में कहा गया कि अरे जिसी समय ईसा की आरंभिक शताब्दियों तक आके जब भक्ति की अवधारणा आई, तो देखो अब भक्ति की अवधारणा जैसे बुद्धिज्म है, तो बुद्धिज्म में तो आपको नौ चर्या दस अनुशासन कुछ करना पड़ेगा। और जब कुछ करने की बात होगी, जैसे बच्चों को अगर यह कहा जाए कि बच्चे मैं एक ऐसा तुमको नुस्खा बताता हूं जिसमें कुछ नहीं पढ़ना पड़े, मैं पढ़ूंगा और मार्क्स आपको आएगा, तो बच्चे तुरंत शरणागति की स्थिति में आ जाएंगे कि जय गुरुदेव धन्य हो, बिना इस बात की परवाह किए हुए कि भाई ये तो एक बड़ा अजीब चीज है कि पढ़ूंगा मैं और फायदा तुमको होगा और तुम्हें कुछ नहीं पढ़ना है। तो ऐसा अगर मैं सहज तरीका निकालूं तो आप लोग पूरे जय जयकार करोगे। तो कुछ कुछ वही महायान बुद्धिज्म में आना शुरू होगा। जैसे आप देखा जाएगा कि भाई बुद्ध तो खुद चले गए निर्वाण के रास्ते पर, बाकी लोगों को चौरासी लाख योनियों में भटकने के लिए छोड़ दिया, नौ चर्या और दस अनुशासन का पालन करना होगा। फिर बुद्धा जो बोले, अब क्या बुद्धा बोले और क्या बुद्धिज्म बोल रहा है, इसमें तो होता ही है। जिस समय इस तरह के जो, जो धर्म के संस्थापक है, उनके गुजर जाने के बाद उनके जो चेले चपेटे होते हैं, उनके जो फॉलोअर्स होते हैं, उनके जो संत अन्य संत होते हैं, वो उनके विचारों में और भी कुछ नमक मिर्च मिलाते जाते हैं और थोड़ा सा परिवर्तन लाते जाते हैं। तो जब बुद्धिज्म में उस तरह की धारणा थी कि निर्वाण सभी को प्राप्त नहीं हो सकता, निर्वाण का रास्ता सभी के लिए खुला नहीं है, और जिसको भी निर्वाण प्राप्त करना है वो अमुक अमुक चीज का पालन करो, और उसमें थोड़ा थोड़ा कर्मकांड भी बढ़ता जा रहा था। तो लोगों को एक ऐसा सहज रास्ता चाहिए था जिसमें कुछ करना ना पड़े और बैठ बैठाए निर्वाण मिल जाए। और इसी क्रम में भक्ति की अवधारणा जो आई, और भक्ति में नहीं कुछ करना होता है, भक्ति में सीधे जाके ईश्वर के सामने लौट जाइए कि आप सब कुछ हैं और आप ही हमारा उद्धार करेंगे, तो बड़ा सर्वसुलभ होता है। भक्ति जो होती है वो सर्वसुलभ होती है। तो वही सर्वसुलभ चीज बन गई महायान बौद्ध। महायान बौद्ध पंथ में बुद्ध चले गए हाशिए पर और एक नया कॉन्सेप्ट आ गया, उस कॉन्सेप्ट का नाम है बोधिसत्व। तो ये बोधिसत्व क्या है? तो बोधिसत्व का एक मतलब आता है निस्वार्थ सेवा। निस्वार्थ सेवा से मतलब यह है कि जैसे बुद्धा के बारे में कहा गया कि भाई कुछ भी हो, बुद्धा तो थोड़ा स्वार्थी ही थे, तो हम निर्वाण के रास्ते पर निकल गए और हम लोगों को भटकने के लिए छोड़ दिया। बोधिसत्व वह है जो निर्वाण प्राप्त करने की योग्यता तो रखता है, लेकिन जिसने निर्वाण प्राप्त नहीं किया है। क्यों नहीं किया है? तो उसका कहना है कि जब तक इस संसार में एक एक प्राणी को हम निर्वाण नहीं दिलवा देते तब तक हम खुद निर्वाण के रास्ते पर नहीं जाएंगे। तो जो बोधिसत्व या जो महायान बुद्धिज्म है, that believes in the transfer of merit. जो महायान बौद्ध पंथ है वो गुरुओं के हस्तांतरण में विश्वास करता है कि मेरे में जो गुण होंगे, मैं पहले नौ चर्या दस अनुशासन का पालन करके निर्वाण की योग्यता आ गई, लेकिन जब हमारे जाने की बारी हुई तो हम रुक हुए और अपने गुण को आपको हम हस्तांतरित कर दिए, आप निर्वाण के रास्ते पर बढ़ जाइए और हम फिर चले जाते हैं नौ चर्या दस अनुशासन का पालन करने, ताकि मैं दूसरे प्राणी को निर्वाण दिलवा सकूं। तो कहना है कि बोधिसत्व इस प्रक्रिया में लिप्त है कि हम एक एक प्राणी को पहले निर्वाण के रास्ते पर भेज देंगे तो फिर तब हम निर्वाण के रास्ते पर जाएंगे। तो वही दूसरा वाला रास्ता जो मैंने कहा कि गुरुजी कोई ऐसा मेथड बता दें जिसमें कि गुरुजी पढ़ें और हमें पढ़ना ना पड़े और सीधे मोक्ष मिल जाए, मतलब upsc. तो वैसा रास्ता महायान बुद्धिज्म या बोधिसत्व ने निकाल दिया। तो मैं ये कहना चाहता, ये बोधिसत्व कोई इंसान नहीं है, बोधिसत्व एक परिकल्पना है। जैसे भगवान एक परिकल्पना है, उसी प्रकार से बोधिसत्व एक परिकल्पना है कि एक है जो आपके लिए कर रहा है। तो ये धारणा बुद्धिज्म में फैलती चली गई। तो अब लोगों में बोधिसत्व के लिए श्रद्धा आनी शुरू हुई। श्रद्धा कि भाई जो आपके लिए ऐसा कर रहा है उसके प्रति तो श्रद्धा आनी ही चाहिए। और श्रद्धा से निकली भक्ति, तो बोधिसत्व की भक्ति होने लगी और भक्ति से जुड़ गई मूर्ति पूजा। तो अब बोधिसत्व की मूर्तियां बनने लगी और बाद में बुद्ध और बोधिसत्व दोनों ब्लर्ड हो गया, मतलब बोधिसत्व बुद्ध में मिल गए, बुद्ध बोधिसत्व में मिल गए, तो आगे चलकर दोनों की मूर्तियां बनने लगी। और बोधिसत्व में भी तुम देखते हो अवलोकितेश्वर है, पर्ण पानी है, पद्म पानी, क्षितिगर्भा, तो बहुत सारे बोधिसत्व है जिन बोधिसत्वों को की उपासना शुरू हो गई और मूर्ति बनने लगी। तो इस तरह से मूर्ति पूजा भी आ गई। अब क्या है कि जैसे अब उस समय व्यापारी वर्ग है, क्योंकि उसमें ट्रेड एंड कॉमर्स का बहुत व्यापक विस्तार हुआ है, तो ट्रेड एंड कॉमर्स के विस्तार के बाद एक बड़ा संपन्न व्यापारी वर्ग और भूमि अनुदान के कारण एक धनाढ्य कुलीन वर्ग भी स्थापित है। तो अब उनके पास धन है लेकिन वक्त नहीं है, और बोधिसत्व के पास वक्त है तो धन नहीं है। तो बोधिसत्व के नाम पर अब वे बौद्ध संघ को बहुत बड़ी मात्रा में आर्थिक अनुदान देने लगे।
और आर्थिक अनुदान देने लगे। तो पहले महात्मा बुद्ध ने मना किया था बौद्ध भिक्षुओं को कि वर्ष में नौ महीने आपको घूमना है, केवल जो तीन महीने वर्ष का समय होगा, वर्ष का मतलब वर्षा काल, उसी तीन महीने में आपको रुक कर विश्राम लेना है और फिर चलते रहना है। और कोई अगर कीमती उपहार दे, आप एक कमंडल रखिए, पांच ही चीजें आपको लेकर चलनी है, कुछ एक पट्टी, एक कमंडल, एक झोला वगैरह वगैरह, और आपको कोई कीमती उपहार दे तो आप स्वीकार ना करें। लेकिन अब बुद्धिज्म बन गया, अब तो बोधिसत्व का युग आ गया, तो बुद्धिज्म बन गया लिबरल। अब उसको जो भी अनुदान दिया जाता बड़ी सहजता से उसे स्वीकार करता, सोने चांदी हीरे जवा, सोने चांदी मोतियां और कीमती आभूषण सब कुछ स्वीकार करता। तो देखते देखते बौद्ध संघ बन गया धन का जखीरा। और जो भिक्षु पहले नौ महीने घूमते थे और तीन महीने बसे हुए थे, वो अस्थायी रूप से बस गए। अब वो ऐश्वर्य की जिंदगी जीने लगे, जो बौद्ध मठाधीश बन गए। उनके पास संपन्नता थी, रेशम के कपड़े पहनने लगे। बौद्ध संघ में बहुत ज्यादा, मैंने आपके इकोनॉमी में बताया था, डिमांड भी क्रिएट करने लगा, इतना ज्यादा बौद्ध संघ के पास महायान बुद्धिज्म के समय में पैसा आ गया, यानी धन आ गया। तो उसकी पूरी जीवन वृत्ति बदल गई, उसकी इकोनॉमी बदल गई, उसके रहन सहन का तरीका बदल गया, देखने का नजरिया बदल गया। तो पाली भाषा तो लोक भाषा थी, जैसे आप लोग अभी हिंदी माध्यम में हो, जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा और आप मसूरी ट्रेनिंग में जाओगे तो उसके बाद जब आकर मिलोगे तो बीच बीच में आप अंग्रेजी भाषा का प्रयोग करना चाहोगे, क्योंकि अब आप में एक अभिजात्यपन आ चुका होगा। और अंग्रेजी जो विरोध करते हैं वह भी और जो अपनाते हैं वो भी, दोनों के मन में कहीं ना कहीं बैठे ये बात बैठी हुई होती है कि अंग्रेजी में एक प्रकार का अभिजात्यपन है। तो जो उसका विरोध करते हैं उनके मन में भी कहीं ना कहीं एक दमित इच्छा होती है कि काश मैं अंग्रेजी सीख पाता। तो जब वो अवसर आपको मसूरी ट्रेनिंग में मिलेगी, अपने जॉब के दरमियान मिलेगी, तो आप अंग्रेजी सीखने के का भरपूर प्रयास करोगे, बोलने की कोशिश करोगे और हर जगह जताने की कोशिश करोगे कि अंग्रेजी ही आपकी भाषा रही। अब वही हाल हुआ पड़ा है इस बौद्ध संघ को। अब पाली भाषा लोक भाषा है, कितने समय तक वो चल सकते? तो उन्होंने अब पाली भाषा को छोड़कर महायान बुद्धिज्म ने संस्कृत भाषा को अपना लिया, अभिजात्यपन आ गया। अब इतना सारा परिवर्तन आ गया भक्ति के कारण महायान बुद्धिज्म में। उधर ब्राह्मणिज्म पर भी भक्ति का प्रभाव पड़ रहा था, विष्णु के भी अवतार की परिकल्पना आ गई थी, दस अवतार की परिकल्पना, और वहां भी मूर्तियां बनने लगी थी विष्णु शिव की। तो सारी चीजें मिलती जुलती दोनों में थी। तो ब्राह्मण तो इंतजार कर ही रहे थे, उनको भी अवसर मिला। उन्होंने बुद्ध के दस अवतार में नौवा अवतार के रूप, वो विष्णु के दस अवतार में नौवा अवतार के रूप में बुद्धा को घोषित कर दिया और फिर उन्होंने बुद्धिज्म को उदरस्त करने की कोशिश अपने आप में की।
तो ये परिवर्तन आ रहा है। दूसरी बात, एक बात और भी देखना है कि जैसे इस काल में लोक तत्व, धर्म के क्षेत्र में लोक तत्व बहुत ही महत्वपूर्ण हो गया। लोक तत्व का मतलब है कि ये तो मैंने आपको बुद्धिज्म में महायान बौद्ध पंथ, उधर जैन पंथ है। तो जैन पंथ में क्या हुआ कि जैन पंथ में, जैन पंथ के साथ बुद्धिज्म से अलग एक बात यह रही कि दिगंबर और श्वेतांबर का विभाजन तो जैन पंथ में भी ईसा के आरंभिक शताब्दी तक हो चुका था। मैंने आपको बताया था कि भद्रबाहु और अस्थूल भद्रबाहु, उन दोनों में विचारों का मतभेद हुआ और फिर कैसे भद्रबाहु अपना पूरा ग्रंथ लेकर निकल गया। तो जो दिगंबर साधु थे, जो नैकेड रहने पसंद करते थे, वो कर्नाटक क्षेत्र को आधार बना लिया और जो गुजरात क्षेत्र है वहां पर श्वेतांबर साधुओं का विशेष वर्चस्व हुआ। लेकिन जैनिज्म अपना कुछ मूलभूत चीजों को नहीं छोड़ा, तो उसमें उतना परिवर्तन नहीं दिखेगा जितना आपको महायान पंथ के विकास के बाद बुद्धिज्म में दिखेगा। लेकिन हाँ, भक्ति का प्रभाव जैन पंथ पर भी है, क्योंकि वहां पर भी अब तीर्थंकरों की मूर्तियां बनने लगी, जिसमें जिन की मूर्ति, महावीर की मूर्ति ही बनने लगी और तीर्थंकरों की उपासना आरंभ हो गई। दूसरी बात है कि ब्राह्मणिज्म ने एक तो वैष्णव कल्ट और शैव कल्ट का विकास किया आर्य और गैर आर्य तत्वों के मिश्रण से। इसके अलावा बहुत सारे ऐसे धार्मिक पंथ थे, बहुत सारे ऐसे देवता थे, जैसे एक तो मैंने आपको बताया कि जैसे मछली, वराह, क्रूमु, ये सबको तुमने वैष्णव कल्ट में ही लपेट लिया, उसी को आत्मसात कर लिया। जैसे अब देखोगे आगे चलकर ये इस तरह का जो धार्मिक एकीकरण की प्रक्रिया पूर्व मध्यकाल तक चलती रही है, जनजातीय देवता और आर्य देवता के बीच, यानी देवताओं का भी स्वरूप बदलता रहता है, समय के साथ उसमें भी बदलाव आता जाता है। हमें अभी तक लगता है कि इस ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में कोई ऐसा देवता क्यों नहीं गहा गया है, ये संजोग ही है क्योंकि धर्म का प्रभाव, जो कंप्यूटर चलाने वाले देवता हों। अब वो भी परिकल्पना कर ली जाएगी भाई इंटरनेट वाले देवता, कंप्यूटर चलाने वाले देवता। तो जैसे जैसे जीवन की आवश्यकताएं बदलती है तो देवता और धर्म का कॉन्सेप्ट भी बदलता चलता है। तो वहां पर जो आप देखते हो, एक तो ये है। दूसरी बात क्या है कि उनके जो देवता है, जैसे दांत वाले देवता है, मूछ वाले देवता है, पूछ वाले देवता है, पशु पूजा है, वृक्ष पूजा है, और अर्ध देवता के रूप में जन सामान्य के बीच यक्ष यक्षिणी की पूजा बड़ी प्रचलित थी। हो सकता है कि जो कॉमन लोग हैं, यक्ष यक्षिणी पूर्ण देवता नहीं थे, अर्ध देवता थे, देवता के सेवक थे, नाग नागिन। तो यक्ष यक्षिणी और नाग नागिन की उपासना जनसामान्य में बहुत ज्यादा प्रचलित थी, तो उसको भी ब्राह्मणिज्म ने अपने कल्ट के रूप में अपना लिया। यक्ष यक्षिणी की पूजा जैनिज्म में भी शुरू हो गई। अब आप देखोगे कि मथुरा में एक नाग है, उसको दधि करना जो बड़ा ही फेमस था, तो इसी प्रकार से उनकी उपासना बहुत प्रचलित हो गई जनसामान्य उसकी। तो ब्राह्मणिज्म ने उस सारे कल्ट को अपने आप में आत्मसात कर लिया। तो इन कल्टों को अपनाने के बाद अब ब्राह्मणिज्म में मूर्ति पूजा तो शुरू ही हो गई और इस काल में मंदिर बनने के आरंभिक साक्ष्य मिलते हैं। वैसे मंदिर का प्रोमिनेंट प्रमाण आपको गुप्त काल में मिलेगा, परंतु इस काल में भी आपने देखा नागरी का मंदिर, कौन मंदिर कौन मंदिर मैंने नाम दिया हुआ है, क्योंकि जो कुछ खुदाइयां हुई है उसमें राजस्थान के नागरी से और कई जगहों से कुछ मंदिरों के भी साक्ष्य मिले, यानी मंदिरों भी बनने लगे हैं। लेकिन इसका और भी आपको धर्म में जो जो आप परिवर्तन देखते हो इसका बृहद रूप आप गुप्त काल में देखोगे, लेकिन परिवर्तन की प्रक्रिया इसी काल में शुरू हुई। तो इसलिए धर्म का वह स्वरूप विकसित हुआ जिस धर्म को आप कहते हो जो तथाकथित हिंदू धर्म, वो हिंदू धर्म का आधार इसी काल में तैयार हुआ। इसीलिए आप कहते हो इतिहास का महत्वपूर्ण भूचिन्ह। तो ये, ये बात धर्म के बारे में। अब काम की चीजें मैं आपको नोट डाउन भी करा देता हूँ, वैसे मेरे बुकलेट में भी है। अब जैसे मैं आपको नोट डाउन नहीं कराता फिर कला पर चला जाता और कला पर समझाते चला जाता, आप बुकलेट में देखते चले जाते, तो आपका कोर्स बहुत जल्दी समाप्त हो जाता। लेकिन क्या आपको दिक्कत भी होती तो फिर उसको आत्मसात करने में दिक्कत होगी। तो मुझे देखो, अगर मैं विलंब भी करता हूं तो आपके लिए करता हूं, टेस्ट के लिए या आपको रिवाइज करने के लिए एक डेट दिया है तो आपको बहुत फायदा होगा। आपने कभी हाईवेज पर देखा है, लिखा होता है दुर्घटना से देर भली। upsc में जब देर होने लगता है तो पता चलता है छह के छह चांस निकल गए और पांव नहीं रुका। उतने देर होने से तो अच्छा यही है कि थोड़ा कोर्स में ही हल्का सा देर हो लेकिन एग्जामिनेशन निकल जाए। तो ये मेरा प्रिंसिपल है और मैं इसी को मान के चलता हूं। मैं पढ़ाने, क्वालिफाई करवाने के लिए मैं पढ़ाना चाहता हूं, मैं केवल केवल फीस लेने और क्लास को फिनिश करने के लिए नहीं पढ़ाना चाहता हूं। इसलिए कई बार आप लोगों को जो मैं भटकते हुए देखता हूं तो आप देखते हो कि मैं इरिटेट कर जाता हूं कि भाई तुम उधर क्यों जा रहे हो, क्योंकि नेचुरल हमारा वो प्रयास होता है कि आप उन बातों को सीखिए। अब देखो ना, क्वेश्चन बैंक आप लोग भी खोलना, मैं भी कल क्वेश्चन बैंक में डिस्कस करूंगा, आज भी तुम देखोगे पुराना। हाँ, दूसरी बात, एक चीज इसमें धर्म में और भी बता रही है कि जैसे पुराना जो ब्राह्मण पंथ था उसका आधार, जो आरंभिक ब्राह्मण पंथ था उसका आधार वेद था, तो ये जो नव ब्राह्मण पंथ है जिसमें आप देखते हो भक्ति है, अवतारवाद है, मूर्ति पूजा है, इसका मौलिक आधार पुराण है। तो वेद और पुराण में क्या अंतर है? वेद है उसमें धर्म का अभिजात रूप आया है और पुराण में धर्म का लोक तत्व आया है, जिसको तथाकथित हिंदुइज्म का आरंभिक रूप कहते हो पुराणों में आया है। भक्ति, अवतारवाद, मूर्ति पूजा जैसी चीज पुराणों में आई है। तो ये चीज लोक सहज है। अब वेद का मंत्र अभी भी आप देखते हो, मैं आपको दो उदाहरण देता हूं। अगर आप लोगों को पूजा करने का कोई एक्सपीरियंस है क्या, करते होगे? मैं अपनी बात बताता हूं। अब आप सामने नहीं बैठे हुए, जो फिर सामने बैठेंगे, हम अभी भी उम्मीद लगा के बैठे हैं कि फरवरी लास्ट में फिर हम लोग सामने बैठ जाएंगे और ये चलेगा तो आपका लंबा, तो इसलिए कोई ऐसी बात नहीं है। जो ऑफलाइन वाले बच्चे हो वो धैर्य रखना, वो तुमको ऑफलाइन का भी आनंद मिलेगा, ऐसा नहीं है। और फिर मैं पीछे जितना कोर्स मैं ऑनलाइन में ले जाऊंगा उसको थोड़ा सा आप लोगों से डिस्कस कर लूंगा, तो उसमें भी कॉन्फिडेंस आ जाएगा। तो मैं आपको ये बता रहा था कि इसलिए आप लोग बिल्कुल चिंता मत करना, आप लोग अपना काम करते चलो। तो मैं आपको बता रहा था कि अच्छा देखिए, ऐसा है कि आपने अगर कभी उपासना की होगी, मैंने की है तो मैंने महसूस किया है कि मुझे अगर मंत्रोच्चारण अभी भी जो पंडित जी घर में आके उपासना कराते हैं वो क्या है, वो यज्ञ है। फर्क यही है कि अनाजों की आहुति दी जाती है पशुओं की आहुति की। तो कहते हैं यहाँ से उसको उठाइए, उसको वहां रखिए, ये अक्षत लीजिए, उस बेलपत्र पर चढ़ाइए, यहाँ पर जल से सिंचित करिए। तो पता नहीं मैं, मुझे वहां डालने के लिए बोलते हैं तो, तो मैं किसी दूसरी जगह डाल देता हूं, क्योंकि मेरा दिमाग बिल्कुल ही उससे अलग होता है और केवल यही ध्यान होता है कि कब पंडित जी हमें छुट्टी देंगे। और मेरा ध्यान किसी इतिहास के इश्यू पर होता है, किसी इंटरनेशनल रिलेशन के मुद्दे पर होता है, किसी इकोनॉमी के मुद्दे पर होता है। एक बुद्धिजीवी का है ही कि अगर खाली बैठेगा तो कुछ बुद्धिजीविता कहीं बात सोचेगा, अदरवाइज अगर आप इधर उधर की बातें ना सोचने के आदी हो तो। तो अब वही बात वहां होती है, उस कारण से हमारा पूजा डिस्टर्ब हो जाता है। पंडित जी भी थोड़ा कई बार खींच जाते हैं कि भाई कैसे यजमान है जो हमारे रूल्स को पूरी तरह फॉलो नहीं कर पा रहे। लेकिन उसमें बोरियत होती है। बोरियत क्या होती है? मंत्रोच्चारण बड़े बोरियत वाली चीज होती है। ना, मंदिर में कहीं जाओ भव्य मूर्ति रखी रहती है तो सीधे आप वहां पर जाते हो तो थोड़ा सा तार जुड़ जाता है। अरे चलो हम आध्यात्मिक मोक्ष की बात तो हम लोग नहीं करते हैं, आपके भी दिमाग में आता है कि हे ईश्वर इस बार एग्जाम जरूर क्वालिफाई करा देना। यज्ञ करते हुए भाव नहीं आता, पता चलता है कि पता नहीं इस बेलपत्र में और फूल में और इस, इसमें कोई है भाई या नहीं है, लेकिन जब मूर्ति दिखती है, मंदिर दिखता है, तामझाम दिखता है, संगीत दिखता है, भजन दिखता है, तो मन गदगद हो जाता है। तो जो कॉमन पीपल है वो उस, उनको इस मंत्रोच्चारण से कोई मतलब नहीं, उनके लिए बस एक जरिया है ईश्वर से कुछ पाने का। लेकिन जो भक्ति है वो भक्ति सर्व सुलभ है। तो वैदिक परंपरा लोकप्रिय नहीं हुई, पुराणों की परंपरा लोकप्रिय हो। और आज अगर हिंदू धर्म जाना जाता है तो वेदों से नहीं, आज भी लोग बोलते हैं सनातन धर्म, सनातन धर्म माने वैदिक परंपरा से। लेकिन आज मैं एक, मैं एक कॉमन हिंदू को पूछूं कि what, what do you mean by Hindu धर्म और हिंदुइज्म, तो यज्ञ की बात नहीं करेगा, वो बात करेगा मंदिर और मूर्ति पूजा की, जिसका विकास इस काल से शुरू हुआ।
ऑनलाइन रिकॉर्डेड कोर्स का संचालन हमारे application The Study by Manikant Singh पर किया जाता है। एप्लीकेशन को डाउनलोड करने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। अधिक जानकारी के लिए स्क्रीन पे दिए गए फ़ोन नंबर पर हमसे संपर्क करें या हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.